Good morning everyone, and today we are going to discuss our new questions and examples of exercise point one of the chapter continuity and differentiability, right? तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपना सेवनटीन्थ एग्जाम्पल। सेवनटीन्थ एग्जाम्पल क्या कहता है, if f of x is equal to x minus five upon mod of x minus five plus a if x is less than five, less than पे दी हुई है यानी कि limit x tends to five minus पे दी हुई है एफ ऑफ एक्स की वैल्यू, राइट। अब इक्वल पे दी हुई है ए प्लस बी और ग्रेटर पे दी हुई है x minus five upon mod of x minus five. इस कंटिन्यूस फंक्शन होगा, अगर ये फंक्शन इसने पहले ही बता दिया कि कंटिन्यूस है तो यहाँ से हमें फाइंड करनी है क्या, ए एंड बी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट लेंगे। लेफ्ट हैंड का मतलब क्या है, ये रियल लाइन, ये फाइव, लेफ्ट का मतलब माइनस, राइट का मतलब प्लस। तो लिमिट ली x tends to f five minus, तो एफ ऑफ एक्स पे अप्लाई किया तो कौन सी वैल्यू उठेगी, ये वाली, ये वाली वैल्यू मैंने पुट कर दी। अब देखो क्या करना है, मैंने x tends to five minus h put करना है। क्यों, क्योंकि मैं लिमिट कौन सी उठा रही हूँ, लेफ्ट हैंड लिमिट। तो जब मैंने पुट किया x tends to h, h, h apply करेंगे सबसे पहले तो h tends to zero, x put किया मैंने फाइव माइनस एच, मेरा क्वेश्चन यहीं से हो जाता है सॉल्व। जब मैं इसको बाहर ओपन करूंगी तो मेरा फाइव से फाइव तो कैंसिल आउट यहाँ पे भी हो जाएगा और यहाँ पे भी बची क्या, ऊपर माइनस ऑफ एच और नीचे mod of minus of h. और मेरे को पता है जब मोड से बाहर कुछ भी चीज़ आती है तो वो किस में आती है, प्लस में आती है। तो जब मैंने इसको प्लस में बाहर आया तो मेरे पास क्या आया, एच से एच कैंसिल आउट। अब अप्लाई करो एच टेंड्स टू जीरो, वैसे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि मेरे पास सीधा क्या आएगा, माइनस वन प्लस ए, क्योंकि यहाँ पे एच तो है ही नहीं जिसमें मैं जीरो पुट कर सकूँ। अब मेरे को क्या पुट करना है, R H L. R H L की मेरे पास वैल्यू क्या है, x minus five upon mod of x minus five, value put करो प्लस बी, दोनों की वैल्यू मैंने पुट कर दी। अब प्लस में पुट करना है तो फाइव प्लस एच पुट होगा। एच बिल्कुल ज़ीरो के पास की वो क्वांटिटी होती है जिसको हम ज़ीरो लिख सकते हैं, राइट। मतलब इतनी पास होती है कि इसको ज़ीरो ही बोल देते हैं हम। तो जब मैंने यही पिछले वाले क्वेश्चन की तरह यहाँ पे एच अप्लाई किया तो क्या आया मेरे पास, ये फाइव से फाइव कैंसिल आउट, ये भी फाइव से फाइव कैंसिल आउट। अब मोड के बाहर प्लस एच जाएगा तो वो प्लस ही देगा, तो एच से एच कैंसिल आउट। अब पुट करेंगे तो मेरे पास एच यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, तो उसके कारण क्या होगा, हम कहीं ज़ीरो नहीं पुट कर सकते और मेरे पास ये क्या आ जाएगा, वन प्लस बी। इतनी बात क्लियर है। मेरे पास लेफ्ट हैंड लिमिट भी आ गई, राइट हैंड लिमिट भी आ गई, और एफ ऑफ फाइव हमें क्या गिवन है, ऊपर चेक करते हैं एफ ऑफ फाइव गिवन है हमें ए प्लस बी, तो जब मैंने इन सब की वैल्यूज़ को इक्वेट किया तो मेरे पास क्या आया, इक्वेट क्यों किया, क्योंकि ये वैल्यूज़ क्यों थी, कंटिन्यूस थी। तो a minus one is equal to b plus one is equal to a plus b, इसको कैसे इक्वेट करेंगे, a minus one is equal to a plus b and b plus one is equal to a plus b. तो यहाँ से ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, तो मेरा बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस ऑफ वन, और यहाँ से क्या कैंसिल आउट होगा मेरा, बी से बी और ए की वैल्यू मेरे पास आ जाती है वन, दोनों की वैल्यू आ गई, मेरा फंक्शन क्या हो गया, कंटिन्यूस। अब चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ। एक्सरसाइज मेरी क्या कहती है, सेवन्थ क्वेश्चन है मेरा एक्सरसाइज का, test the continuity at x is equal to a, the function f of x is equal to x minus a cos one one upon x minus a, x not equal to a है जब, और जब इक्वल है तो वैल्यू ज़ीरो होगी। अब देखो ये एग्जाम्पल नंबर फाइव है, सेम टू सेम। अगर आप मैंने पिछली वीडियो देखी है पार्ट नंबर वन, तो उसमें मैंने एग्जाम्पल नंबर फाइव करवाया था, वहाँ पे बिल्कुल क्या था, एक्स माइनस ए और यहाँ पे साइन था। बस जो वैल्यू आपको कोस की पुट करनी है यहाँ पे, वही वैल्यू आपको वहाँ साइन की पुट करनी थी, इतना सा फ़र्क है। ये क्वेश्चन आपको खुद ट्राई करना है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। अगर आपसे फिर भी नहीं होता तो आप एक बार पार्ट नंबर वन देख लेना, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा। अब हम करते हैं सीधा एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन क्या कहता है, examine the continuity of the function at x is equal to pi by two where f of x is equal to cos x upon pi by two minus x if x is not equal to pi by two. अगर मेरा x not equal to pi by two है तो मेरे को वैल्यू ये उठानी है, और अगर x is equal to pi by two है तो मेरे को वैल्यू ये उठानी है। तो करें क्वेश्चन। सबसे पहले हम क्या करेंगे, लिमिट लगा देते हैं या फिर एफ ऑफ ए पुट कर देते हैं। ए का मतलब पाई बाई टू है यहाँ पे, f of pi by two होगा तो वैल्यू कितनी है, वन। अब लिमिट पे चलते हैं। लिमिट क्या कहती है, x tends to pi by two. क्या पुट करना है मेरे को, एफ ऑफ एक्स में पुट करो। अब एच पुट करने के लिए प्लस या माइनस होना ज़रूरी है, तो मैं सबसे पहले इसको ले लेती हूँ लेफ्ट हैंड लिमिट, और लेफ्ट मेरे को क्या देती है, माइनस, तो ये भी माइनस। अब देखो मेरे को लिमिट किस पे जाएगी, एच टेंड्स टू ज़ीरो पे। अब कॉस एच की value x is equal to pi by two minus h हो जाएगा, ये मैं पुट करती हूँ x is equal to pi by two minus h put करो, pi by two minus h upon pi by two minus pi by two plus h हो जाएगा, क्योंकि माइनस अंदर जाके हो जाता है प्लस। अब करो apply limit h tends to zero. अब मेरे को पता है कोस नाइन्टी माइनस थीटा कितना होता है, cos ninety minus theta is equal to cos theta.
तो यानी कि कॉस ऑफ क्या आ जाएगी, एच अपॉन, ये कैंसिल आउट अपॉन एच। और ये मैं पुट कर इस समझ के आई हूँ कि मेरे पास इसकी वैल्यू कितनी होती है, मेरे पास limit h tends to zero cos h upon h is equal to, comment box में मेंशन करो, वन होती है ज़ीरो, इसकी वैल्यू होती है वन। क्लियर है इतनी बात। अब जब हमने यहाँ तक इसको सॉल्व कर लिया है तो साथ में हम क्या सॉल्व करेंगे, आर एच एल। तो जब हम आर एच एल सॉल्व करेंगे तो मेरे पास क्या आएगा, limit x tends to pi by two plus f of x, यही वैल्यू उठाएंगे। तो जब मैंने लिमिट अप्लाई की x tends to pi by two plus पे एफ ऑफ एक्स कौन सा उठेगा, यहाँ से एक बार चेक करो, cos x upon pi by two minus x, ये मैंने उठाया cos x upon pi by two minus x, और एक्स की वैल्यू मेरे को क्या पुट करनी पड़ेगी, put x is equal to pi by two plus h, करो put. Limit x tends to pi by two plus sorry h tends to zero, क्योंकि अब तो मेरे को जीरो लिखनी है ना, क्योंकि अब यहाँ पे पुट कर दिया मैंने x is equal to pi by two plus h, तो एच टेंड्स टू ज़ीरो, और कॉस की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, pi by two plus h upon pi by two minus pi by two plus h, यही वैल्यूज आएंगी। इसको यहीं पे सॉल्व कर देती हूँ मैं, limit h tends to zero. अब देखो कॉस नाइन्टी, नाइन्टी है ना pi by two plus h क्या होता है, यानी कि plus theta, cos ninety plus theta is equal to minus cos theta है plus cos theta, minus cos theta, ठीक है, माइनस कॉस एच। इतनी बात क्लियर है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा मेरा, cos minus h upon pi by two से पाई बाई टू कैंसिल, बचेगा क्या, सिर्फ माइनस ऑफ एच, माइनस से माइनस कैंसिल, दोबारा फिर वही टर्म, लिमिट अप्लाई करेंगे h tends to cos h upon h is equal to one. अब वन पे मेरी वैल्यू क्या थी, जीरो, पाई बाई टू पे वन, लेफ्ट हैंड पे क्या आई वन, और राइट हैंड पे भी क्या आई वन। तो मेरी L H L is equal to R H L is equal to f of pi by two आ गई है। तो यानी कि यहाँ से मेरा फंक्शन क्या हो जाता है, कंटिन्यूअस, राइट। अब करते हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following function are continuous at the indicated point. Indicated point मतलब जो दिया हुआ है लास्ट में, जैसे कि ये f of x is equal to x if x is less than 0, f of x is equal to x square if x is greater than equal to 0। मैं इसको यहीं पे यहीं साथ के साथ क्वेश्चन कर देती हूँ। एफ ऑफ वन क्या होगा, सॉरी एफ ऑफ जीरो क्या होगा, एफ ऑफ ए चेक करते हैं। तो एफ ऑफ इसको इक्वल टू पे इस यहाँ पे है, तो ये क्या होगा, एक्स किसकी है, एक्स क्या है ज़ीरो, तो यानी कि ज़ीरो किसके है, यानी कि ज़ीरो। अब लिमिट अप्लाई करती हूँ x tends to zero plus, तो क्या आएगा, प्लस अप्लाई कर रही हूँ तो एक्स स्क्वायर उठाना पड़ेगा मेरे को, मैंने उठाया एक्स स्क्वायर, यहाँ से मेरी लिमिट क्या आएगी, limit h tends to zero ज़ीरो प्लस एच की होल स्क्वायर करो अप्लाई तो ये भी क्या आ जाएगा ज़ीरो। अब लिमिट कौन सी उठानी है मेरे को, R H, R H sorry L H L, क्योंकि आर एच एल तो मैंने कर लिया है ना, राइट हैंड लिमिट प्लस वाला तो कर लिया। अब R H L L H L में कैसे करूँगी, limit x tends to zero minus f of x क्या आएगा, limit h tends to zero, f of x की वैल्यू क्या लिखनी है मेरे को, एक्स, और पुट भी करना है साथ के साथ, तो जीरो माइनस एच हो जाएगा। पुट करो एच की वैल्यू जीरो तो क्या आएगा जीरो, एफ ऑफ ए भी जीरो, लिमिट भी दोनों लिमिट भी जीरो, तो मेरा फंक्शन क्या हो जाता है, कंटिन्यूस। अब देखो मैंने कितनी आसानी से फटाफट क्वेश्चन कर दिया, आप भी ऐसे ही कर सकते हो। सिर्फ क्या ध्यान रखना है, तीनों पार्ट ध्यान रखना है कि कौन से पार्ट में आपको क्या करना है। सबसे पहले एफ ऑफ ए फाइंड करना है, फिर आर एच एस, फिर एल एच एस। अब मेरे को करना है क्वेश्चन नंबर कौन सा, इसका बी पार्ट। आई होप आपने कर लिया होगा, मैं इसको थोड़ा सा रब कर देती हूँ। क्या आएगा यहाँ पे, f of x is equal to two x minus one if x is less than zero, two x plus one if x is greater than equal to zero at x is equal to zero. सबसे पहले एफ ऑफ ए फाइंड करेंगे। एफ ऑफ ए क्या है, एफ ऑफ जीरो, जीरो पे वैल्यू क्या है यहाँ पे इक्वल, तो यानी कि two x plus one, x की वैल्यू जीरो पुट करनी है तो two into zero plus one is equal to one. अब एल एच एल करूँगी, क्या आएगा, लिमिट एल एच एल का मतलब माइनस, तो zero minus f of x, यहाँ पे वैल्यू कौन सी उठानी है, टू एक्स माइनस वन, तो क्या आएगा, limit x tends to zero minus two x minus one, two x minus one यही उठानी है। एच अप्लाई कर देती हूँ, limit h tends to zero क्या आएगा, टू एक्स की जगह आ, क्या पुट करेंगे एच की, इसकी एक्स की जगह zero minus h minus one करो apply, two into zero zero, two into h minus one. अब एच अप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, माइनस वन, और यहाँ से इसकी वैल्यू माइनस वन आ गई। अब पुट करेंगे प्लस, तो R H L limit x tends to zero plus f of x, यही आएगी टर्म मेरी। इसको जब सॉल्व करूंगी तो क्या आएगा, limit x tends to zero plus, plus वाली कौन सी उठानी है, two x plus one, two x plus one. अब एच अप्लाई कर देती हूँ, limit h tends to zero क्या आएगा, two zero plus h plus one, तो एच जीरो अप्लाई करो जीरो तो क्या आएगा मेरे पास, प्लस वन। ये प्लस वन है, ये माइनस वन है और ये प्लस वन है, तीनों इक्वल हैं नहीं है, तो मेरा फंक्शन ये भी क्या हो जाता है, डिसकंटिन्यूअस। ठीक है, अब करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, tenth, discuss the continuity of the following function at x is equal to one. ये क्वेश्चन मैं आपको खुद करके दिखाती हूँ क्या आएगा इस क्वेश्चन में। सबसे पहले तो जब मेरी वैल्यू ज़ीरो से बड़ी है और इक्वल है तब मेरे को ये वैल्यू उठानी है, और वन से छोटी है और इक्वल है तो मेरे को ये वैल्यू उठानी है। अब मेरे को चेक किस पे करना है, सिर्फ x is equal to one पे, तो मेरे को ज़ीरो से तो कोई मतलब नहीं है, सिर्फ मेरे को मतलब किससे है, वन से। तो मैं वन पे क्या करूँगी, zero less than equal to x है, less than equal to one है, तो यानी कि जब मेरा फंक्शन लेस देन वन होगा तो मेरे को ये वैल्यू उठानी है, और जब मेरा फंक्शन ग्रेटर देन होगा तो मेरे को ये वैल्यू उठा वैल्यू उठानी है। सबसे पहले आप क्या करोगे, एफ ऑफ ए निकालोगे, f of a f of one निकालोगे, वन की वैल्यू पुट करोगे किसमें, इस वाले फंक्शन में, क्योंकि इक्वल यहाँ पे है, करो पुट, तो x की वैल्यू वन पुट करोगे तो वन प्लस वन का स्क्वायर वन, तो ये आ जाएगा टू। अब वैल्यू आप पुट करोगे सेकंड वाली, सेकंड वाले में क्या पुट करोगे आप, limit h sorry x tends to one plus f of x करोगे पुट, करो limit x tends to one plus f of x की वैल्यू प्लस में कौन सी उठानी है, greater than two minus x वाली, टू माइनस एक्स जब आप पुट करोगे तो आपके पास वैल्यू क्या आएगी, अब एच अप्लाई करना है तो कर लो, नहीं तो आप सीधा भी लिख सकते हो वन प्लस अप्लाई, या फिर आप एच अप्लाई कर लो, limit h tends to zero आ जाएगी, और एक्स की वैल्यू क्या पुट करनी पड़ेगी आपको, वन प्लस एच, यहाँ से आपकी वैल्यू क्या आ जाती है, टू माइनस वन। आप एल एच एल करो या ना करो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपका आंसर ऑलरेडी फाइंड आउट हो चुका है। मैं इसको एक बार रब कर देती हूँ, आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो मैं इसको रब कर देती हूँ। अब क्या करेंगे, अब हम एफ ऑफ एक्स, नया हमारा सेकंड पार्ट क्या कहता है, f of x is equal to five x minus four if zero less than x less than one and four x square minus three x when x is less than equal to one and greater than equal to two है, सॉरी लेस देन है टू से और ग्रेटर देन है वन से, और चेक किसके पे करनी है, वन पे। तो सबसे पहले एफ ऑफ ए चेक करते हैं, ए क्या है, एफ ऑफ वन, और वन पे जब पुट करनी है तो इक्वल टू वन यहाँ पे है, तो ये वाली पुट करेंगे तो four x square minus three x, इसमें वैल्यू पुट करनी है एक्स की वन, तो पुट करो फोर माइनस थ्री क्या हो जाएगा मेरे पास वन। अब क्या करनी है मेरे को, सेकंड स्टेप लिमिट अप्लाई करनी है, x tends to one plus, plus उठा रहे हैं तो यानी कि आर एच एल उठा रहे हैं, एफ ऑफ एक्स। अब ग्रेटर देन कहाँ पे है, इस पोजीशन पे, तो इसी पोजीशन को लिखेंगे limit x tends to one plus f of x की वैल्यू क्या आ जाएगी, four x square minus three of x. Clear है इतनी बात, बिल्कुल ईजी है, समझ आ रहा है तो एक बार लाइक कर देना। अब four x square minus three x मेरे पास क्या बचेगा, फोर एच, सबसे पहले तो एच अप्लाई कर देते हैं, limit x tends to zero, h tends to zero, और करो h x, x is equal to वन प्लस एच, क्योंकि वन में वन पे कर रहे हैं चेक, तो जब मैंने वन प्लस एच की square minus three one plus h किया तो मेरे पास क्या आएगा, limit h tends to zero करो फोर प्लस, इसको लिख सकती हूँ one plus h square plus two h minus three minus three h. आज एच को ज़ीरो अप्लाई करो तो क्या आएगा, फोर माइनस थ्री, और ये भी क्या होता है वन। सिमिलरली जब आप इसका सेकंड पोर्शन करोगे तो सेकंड पोर्शन में आपको क्या होगा, इसको भी एक बार मैं रब कर देती हूँ, मेरे पास क्या आएगी, यहाँ पे ये पिछला क्वेश्चन आपने कर लिया होगा तो मैं इसको रब करके इसको इस वाले क्वेश्चन की वैल्यूज़ को एक्सटेंड करती हूँ आगे दूसरी वाली साइड की। तो यहाँ से क्या आएगा, L H L is equal to f of x, limit apply करेंगे क्या, x tends to one minus, limit x tends to one minus f of x की वैल्यू क्या उठाएंगे, five minus five x minus four. अब एच अप्लाई कर देते हैं, limit h tends to zero और एक्स की वैल्यू क्या पुट करेंगे, one minus h, five one minus h minus four, right. Limit h tends to zero जब मैं पुट करूँगी five minus five h minus four, और जब मैं h tends to zero put करूँगी तो मेरी वैल्यूज़ क्या आ जाएगी वन, ये भी वन, ये भी वन और ये भी वन। मेरा फंक्शन क्या हो गया, कंटिन्यूअस, क्योंकि मेरी तीनों वैल्यूज़ क्या आ गई, इक्वल। अब ये क्वेश्चन आपको खुद ट्राई करना है, टेंथ में आपको हिंट दे देती हूँ। ग्रेटर देन पे आपको क्या पुट करना है, x square plus two, less than पे आपको थ्री ऑलरेडी गिवन है, और इक्वल टू पे आपको पुट करना है two x plus one, right. तो जब आप तीनों वैल्यूज़ को पुट कर लोगे तो आपका क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। हम इसके नेक्स्ट जो इलेवंथ और ट्वेल्थ क्वेश्चन है नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए thank you, keep watching and stay tune with us if you like the video.